Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So friends, I am Neha Sethi and welcome to Share Market with Neha Sethi. बात करेंगे suzlon energy share के बारे में। मैंने आपको बोला था कि कोई भी डिफरेंट न्यूज़ निकल के आती है तो मैं वीडियो के थ्रू ज़रूर बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, न्यूज़ ही आई है निकल के, दैट्स वाई मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ। करंट प्राइस चल रहा है नाइन रुपीज़ के आसपास। बहुत जल्दी आपको टू डिजिट में एंट्री करते दिखेगा। लास्ट सेशन में वॉल्यूम बहुत ही अच्छा खासा था। बीएसई की बात करें तो फिफ्टी फाइव लाख वॉल्यूम था और डिलीवरी उठाई गई है सिक्सटी नाइन परसेंट। एनएसई में था दो करोड़ का वॉल्यूम और डिलीवरी उठाई गई है seventy seven percent. And market close होने के बाद भी फ्रेंड वन करोड़ का एएमओ ऑर्डर लगा था, जो एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। तो फ्रेंड्स, वॉल्यूम बहुत बढ़ रहा है। इसके पीछे का रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगी कि वॉल्यूम इतना क्यों बढ़ रहा है। फ्रेंड्स, एक तो पावर सेक्टर से जितने भी शेयर्स हैं उनमें एक अच्छी मूवमेंट दिख रही है। दूसरा फ्रेंड्स, एक न्यूज़ निकल के आई है कि Adani to launch India's biggest wind turbine. तो अदानी एक इंडिया का बिगेस्ट विंड टर्बाइन को लॉन्च करना चाहते हैं एक बहुत बड़े लेवल पे। तो फ्रेंड्स, क्या ये suzlon energy के साथ मिलकर इसको करेंगे? तो इसके बारे में मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी। इस न्यूज़ से पहले एक न्यूज़ आई थी कि Adani green energy and Suzlon energy मिलके 327.6 मेगावाट का विंड पावर प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं गुजरात में। तो फ्रेंड्स, इस न्यूज़ से आप समझ सकते हैं कि ये जो एक बिगेस्ट लेवल पे बनने जा रहा है विंड टर्बाइन, इसमें suzlon energy के साथ मिलके ये ज़रूर काम करेंगे। बिकॉज आपको मैं बताना चाहूँगी कि विंड पावर के सेक्टर में जो एक्सपीरियंस है suzlon energy का वो बहुत ही अच्छा है। दैट्स वाई अदानी उनके साथ मिलकर इस पे काम करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, क्या फ्यूचर में हमें ये भी देखने को मिल सकता है कि अदानी, अदानी में मर्जर हो जाए suzlon energy का? इसके चांसेस बहुत ज़्यादा लग रहे हैं देखने में। तो दैट्स वाई आपको suzlon energy पे बर-, बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। अभी एक penny stock है, बट एक टाइम पे ये अपने लाइन की, अपने सेक्टर की एक लीडिंग कंपनी होती थी फ्रेंड्स, और एक्सपीरियंस वाइज बहुत ही अच्छे हैं ये लोग। तो फ्रेंड्स, इससे न्यूज़ से आपको पता लगता है कि अदानी के साथ अगर suzlon energy मिल के विंड टर्बाइन के प्रोजेक्ट पे काम करेगी तो ये शेयर आपको एक मल्टी बैगर बनता ज़रूर दिखेगा और आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न ज़रूर देगा। तो friend, this is the news जो मैंने को आपके साथ शेयर करनी थी। जो लोग, मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब ये शेयर चार रुपये के आसपास घूम रहा था, मैं तब से सजेस्ट कर रही हूँ अपने इन्वेस्टर्स को लेने के लिए। तो जिन लोगों ने फोर रुपीज़ के आसपास suzlon energy को ले रखा होगा, तो अभी फ्रेंड्स अराउंड टेन के आसपास है, तो ये बहुत अच्छे प्रॉफिट में होंगे। तो फ्रेंड, जो लोग अभी भी एंट्री लेना चाहते हैं, एंट्री लेके इसको लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्ट से शेयर बहुत ही अच्छा है। penny stock में एनर्जी सेक्टर के अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा है। आप सबको पता है power sector, renewable energy sector India का फ्यूचर है, इंडिया में बहुत ज़्यादा ग्रोथ है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको penny stock में किसी एनर्जी सेक्टर के किसी penny stock में investment करना है तो suzlon energy में आप अपना कर सकते हैं। फ्रेंड्स, penny stocks में हमेशा उतना अमाउंट, अमाउंट लगाइए जितना आप रिस्क ले सकते हैं। So if you have any query related to suzlon energy और with any other share, you can ask me on the comment box. And friends, अगर चैनल को किया है फर्स्ट टाइम विजिट तो प्लीज़ कर दीजिए सब्सक्राइब, बिकॉज कोई भी डिफरेंट न्यूज़ आती है suzlon energy से रिलेटेड तो मैं डेफिनेटली वीडियो के थ्रू आपको ज़रूर बताऊंगी। एंड बेल बटन को प्रेस करना मत भूलेगा। Thank you so much.